Hello everyone, welcome to easyexamnotes.com. In this episode we are going to discuss about big data analysis. And in big data analysis कुछ पॉइंट्स मैंने यहाँ पे कवर किए हैं, जैसे कि what is big data, examples of big data, types of big data, characteristics of big data, advantages of big data, big data analysis tools and big data and machine learning. हमारा मेन मोटो क्या है? Machine learning. तो यहाँ पर हम लोग क्या देखेंगे कि आखिर big data और Machine Learning के अंदर क्या रिलेशन है। लेकिन big data को स्टार्ट करने से पहले हम समझ लेते हैं कि डेटा क्या होता है। So computer data is information processed और स्टोर्ड बाय अ कंप्यूटर। अब किस तरह का डेटा, जैसे कुछ टेक्स्ट फाइल्स हमारे कंप्यूटर के अंदर स्टोर है, वो भी डेटा है। इमेजेस हमारे कंप्यूटर के अंदर है, वो भी डेटा है। वीडियोस कंप्यूटर के अंदर रखे हुए हैं तो वो भी डेटा है। ऑडियो फाइल्स, सॉफ्टवेयर्स, एनीथिंग जो हमारे कंप्यूटर के अंदर स्पेस ले रहा है उसे हम लोग क्या बोलेंगे? डेटा। अब यदि हम मोबाइल फ़ोन की बात करें, ओके, इन मोबाइल फ़ोन्स जैसे हमारे contacts, they are kinds of data. Gallery के अंदर हमने कुछ मीडिया डेटा रखा हुआ है, लाइक इमेजेस, वीडियो, वो सब क्या है? डेटा है। ओके, सो हम लोग बोल सकते हैं कि जो भी डेटा किसी डिवाइस के अंदर, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के अंदर स्पेस ले रहा हो या उसके ऊपर कोई ऑपरेशन किया जा रहा हो, उसे हम लोग क्या बोलेंगे? डेटा। ओके, अब हम क्या डिस्कस करेंगे, what is big data. अगर हम क्वेश्चन पे ध्यान दें, big data, ओके, मीन्स यहाँ पर डेटा तो है बट डेटा कैसा है? बिग। हम big data बोल सकते हैं, मीन्स ह्यूज डेटा की बात हो रही है। हो सकता है कि किसी कलेक्शन की बात हो रही है, कलेक्शन ऑफ डेटा, इसे हम लोग क्या बोल सकते हैं? Big data. बट अभी डेफिनेशन यहाँ पे ख़त्म नहीं हुई है, अभी हम सिर्फ जनरल वे में देख रहे हैं कि big data क्या होता है। फॉर एग्जांपल, अगर एक डेटा हमारे पास में डी वन नाम का रखा है और इसके साथ में एक और डेटा रखा हुआ है, ये है डी जेड नेम का डेटा, तो जो डी जेड है वो डी वन के सामने क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा big data. या फिर फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि हमारे पास में बहुत सारा डेटा है, D one, D two, D three and D four. जब हम इन सभी डेटा का कलेक्शन कर देंगे, इसे हम लोग क्या बोलेंगे? Big data, यानी एक large volume data. So now अब हम इन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देख लेते हैं। Big data is a collection of data that is huge in volume, okay, means large in volume. Another thing, big data is growing exponentially with time. हो सकता है कि at a particular time, this time उस डेटा की साइज वन जी बी हो, हो सकता है कि कल तक उस डेटा की साइज़ हंड्रेड जी बी हो जाए, हो सकता है कि आफ्टर टू डेज उस डेटा की साइज़ टेन थाउजेंड जी बी हो जाए। मीन्स विद टाइम डेटा की साइज़ इंक्रीज ही होते जा रही है। अगर हम सिंपल सा एग्जांपल लें, ओके, मैं यूट्यूब का यहाँ पे एग्जांपल लेता हूँ। ओके, यूट्यूब पे टाइम के साथ में जो वीडियोज़ हैं, जो कंटेंट है, वो इंक्रीज होते ही जा रहे हैं। मैं यूट्यूब की साइज़ धीरे धीरे बढ़ती ही जा रही है, तो हम बोल सकते हैं कि यूट्यूब एक big data का एग्जाम्पल है। वैसे भी हम एग्जाम्पल देखेंगे तब हमें और भी क्लियर हो जाएगा कि आखिर big data होता क्या है। Now it is a data with so large size and complexity that none of the traditional data management tool can store it or process it efficiently. देखिए, ट्रेडिशनल डेटा मैनेजमेंट टूल की यहाँ पर बात हो रही है, मीन DBMS की बात हो रही है। ओके, क्यों डेटा की साइज इतनी ज़्यादा है कि हो सकता है कि जो ट्रेडिशनल डेटा मैनेजमेंट टूल है वो उस डेटा को स्टोर ना कर पाए। Big data is also a data, big data is nothing but a data, but problem कहाँ जाती है कि इसकी साइज इतनी ज़्यादा लार्ज होती है कि इसको हम नॉर्मल टूल की मदद से शायद मैनेज ना कर पाए। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इसको big data. अब कुछ एग्जाम्पल्स हम देख लेते हैं big data के, तो हमें और भी क्लियर हो जाएगा कि आखिर big data होता क्या है। सो फर्स्ट एग्जाम्पल यदि हम लोग देखें तो वो है फेसबुक, जिसे हर कोई अपनी डेली लाइफ में यूज़ करता है। मैं भी यूज़ करता हूँ, आप लोग भी यूज़ करते हैं। अगर हम लोग फेसबुक के अंदर देखें तो क्या होता है, डेली न्यू फोटोज़ अपलोड करते हैं, वीडियोज़ अपलोड करते हैं, ओके, चैटिंग होती है, मीन्स मैसेज को एक्सचेंज किया जाता है, कमेंट रखी जाती है and E T C T C, means lot of data हम लोग फेसबुक के ऊपर अपलोड करते हैं। सो यदि हम लोग देखें तो every day terabytes of new data get ingested into the database of social media site Facebook. तो वो क्या है, that is big data. Means data का साइज इतना ज़्यादा लार्ज हो जाता है कि उसको ट्रेडिशनल DBMS टूल की मदद से मैनेज करना थोड़ा टफ हो जाता है। वैसे हम लोग देखेंगे कि जो big data होता है उसको किस तरह से स्टोर किया जाता है अभी आगे। फेसबुक के अलावा यहाँ पर हम एग्जांपल ले सकते हैं ट्विटर का, ओके, देन व्हाट्सएप का, इंस्टाग्राम का, यूट्यूब का। Means there are large number of examples. कोई एक एग्जांपल मैंने आप फेसबुक लिया है, इसी तरीके से आप अदर एग्जांपल्स को भी ले सकते हैं। मीन्स वो सारी सोशल मीडिया साइट जैसे फेसबुक है हम लोग यूज़ करते हैं, वो big data को यूज़ करती है। यदि हम नेक्स्ट एग्जांपल देखें तो वह the New York Stock Exchange generates about one terabyte of new trade data per day.
मीन्स सोशल मीडिया के अलावा भी ऐसी प्लेसेस है जहाँ पर लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को स्टोर किया जाता है। नेक्स्ट एग्जांपल है single jet engine that can generate 10 plus terabytes of data in 30 minutes of flight time. Okay, ये सिंगल जेट इंजन की बात हो रही है, but there are many thousand flights per day, that means many petabytes का डेटा वहाँ पे जनरेट होता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है डिस्कवरिंग कंज्यूमर शॉपिंग हैबिट्स। आखिर किस तरह से? ओके, कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि फ्लिपकार्ट के ऊपर आप क्या सर्च कर रहे हो, ओके, वो चीज़ आपको फेसबुक के ऊपर दिख जाती है एडवर्टाइजमेंट की फॉर्म में, या फिर आपने गूगल पे कोई प्रोडक्ट सर्च किया, आपने गूगल किया किसी प्रोडक्ट के लिए, सेम प्रोडक्ट की एड आपको फेसबुक के अंदर किसी और वेबसाइट के ऊपर दिखाई देती है। तो आखिर ये है क्या? ये होता है कि जो भी कंज्यूमर है वो किस तरह की चीज़ों को गूगल पे, इंटरनेट पे सर्च कर रहा है, उस चीज़ को स्टोर करके रखा जाता है। डेट मीन्स उस डेटा को स्टोर करके रखा जाता है। तो वो भी एक एग्जाम्पल है big data का। आई थिंक अब तक के तो big data के एग्जाम्पल्स हमको क्लियर हो गए होंगे। अब मैं सिंपल सा एग्जाम्पल लेता हूँ गूगल मैप, ओके, या फिर गूगल इमेजेस। सो आखिर ये है क्या? There is large amount of data, means ये भी एग्जाम्पल्स हो गया big data का। इसी के साथ में हमको मेडिकल फील्ड के अंदर भी big data के एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे। ओके, एग्रीकल्चर के अंदर भी हमको big data के एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे। Research, these are some of the field जहाँ पे कि हमको big data के एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे। अभी हमारा मेन मोटो क्या था कि आखिर big data होता क्या है, वो कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर होना चाहिए। अब हमें देखना है types of big data. So यहाँ पर हम थ्री टाइप्स को लेंगे। Number one is structured data, second one is unstructured data and third one is semi structured data. So यदि हम लोग स्ट्रक्चर्ड big data के बारे में देखें तो ये एग्जाम्पल से ही हमको क्लियर हो जाएगा कि आखिर स्ट्रक्चर्ड big data क्या होता है। ओके, यदि आप लोग ये वीडियो लेक्चर देख रहे हैं, डेट मीन्स आप लोगों को पहले से ही DBMS का थोड़ा बहुत नॉलेज तो ज़रूर होगा। ओके, मीन्स किसी भी फील्ड का पर्सन हो, चाहे वो Computer Engineering का हो या फिर एनी अदर स्ट्रीम का हो, हम सभी को पता है कि जो डेटा आजकल हम लोग स्टोर करते हैं जनरली, ओके, वो कुछ इस तरह से टेबल की फॉर्म में होता है, जहाँ पर कि एक प्राइमरी की होती है, ओके, कुछ अदर कीज़ होती है और रोज एंड कॉलम के फॉर्म में हम डेटा को स्टोर करते हैं। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, स्ट्रक्चर्ड big data. वो सारे रूल्स जो हम एक DBMS के अंदर स्टडी करते आ रहे हैं, ओके, कि यूनिक रोज होना चाहिए, कॉलम्स होना चाहिए, वो सारे रूल्स यहाँ पर फॉलो होंगे स्ट्रक्चर्ड big data के अंदर।
नेक्स्ट एग्जाम्पल है अनस्ट्रक्चर्ड big data. एक्चुअली हमको नेम से मीनिंग निकल रहा है कि अनस्ट्रक्चर्ड मीन्स क्या होगा। मीन्स हम बोल सकते हैं अननोन फॉर्म, मीन्स किस तरह से स्टोर किया गया उसकी कोई फॉर्म ही नहीं है, डेट इज अनस्ट्रक्चर्ड। जैसे यहाँ पर हम गूगल करके देखते हैं, ओके, ये गूगल हमारे सामने है। जस्ट मैंने यहाँ पे सर्च किया jayesh umre, ओके, अब देखते हैं किस तरह दिखाई देता है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो हमें कुछ इस तरह से jayesh umre का आउटपुट दिखाई दे रहा है। ओके, कहीं पे हमको टेक्स्ट शो हो रहा है, कहीं पे वीडियो लिंक दिखाई दे रही है, ओके, इमेजेस की फॉर्म में दिखाई दे रहा है। मीन्स इस डेटा का कोई नाउन स्ट्रक्चर नहीं है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, अनस्ट्रक्चर्ड डेटा, जिसके अंदर इमेजेस भी है, ऑडियो भी है, टेक्स्ट फाइल भी है। सो यहाँ पर हम बोल सकते हैं any data with unknown form और the structure is classified as unstructured data. Now the next type is semi structured data. यदि हम नेम पे ध्यान दें, ओके, तो दिस इज सेमी स्ट्रक्चर्ड। इसका मीनिंग ये है, हो सकता है कि ये कॉम्बिनेशन हो स्ट्रक्चर्ड big data का एंड अनस्ट्रक्चर्ड big data का। तो हम देख लेते हैं कि आखिर ये है क्या। यदि हम लोग यहाँ पर इस एग्जाम्पल को देखें, ओके, तो इस एग्जाम्पल को देखने के बाद अगर आप देखेंगे तो ये है एक्सएमएल फाइल, या इन डेटा को हमने एक्सएमएल फाइल के फॉर्म में यहाँ पे स्टोर किया है। तो ये किसका एग्जाम्पल हो गया, सेमी स्ट्रक्चर्ड big data का। सो यहाँ पर हमने क्या किया, डेटा को स्टोर करने के लिए एक्सएमएल फॉर्मेट का यूज़ किया है। ओके, ठीक इसी तरीके से सीएसवी जो फाइल होती है वो भी आ जाती है सेमी स्ट्रक्चर्ड big data के अंदर। Now the next topic is characteristics of big data. वैसे big data से हमको एक कैरेक्टरिस्टिक तो मालूम पड़ गई, वो है इसकी साइज, मीन्स ये लार्ज होता है। Okay, so characteristics of big data are volume, velocity, variety, veracity and value. यदि हम वॉल्यूम को देखें, volume means nothing but huge amount of data. Velocity means हम बोल सकते हैं high speed of generation of data. Okay, generation means creation, okay, creating of data. अगर वैरायटी को देखें तो different format of data from different sources. हो सकता है कि वो इमेज फॉर्मेट में हो, टेक्स्ट में हो, वीडियो में हो, ऑडियो में हो। नेक्स्ट है veracity. Veracity means inconsistency and uncertainty in data.
And the last characteristics is value, means useful data. Okay, so these are some of the characteristics of big data. First हम देख लेते हैं वॉल्यूम। वॉल्यूम में हमने क्या देखा था कि Facebook generates terabytes of data. Okay, TB I will put here TB, TB of data means एक लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा अकेला फेसबुक अगर जनरेट कर देता है तो ऐसे कितनी ही सोशल मीडिया साइट्स है, कितने ही नेटवर्किंग है, कितने ही कंपनीज का डेटा रहता है। ओके, तो this is the characteristics of big data. एकदम वेलोसिटी को देखें मीन्स कितनी स्पीड से डेटा आ रहा है। ओके, जैसा कि हम देखें तो ईमेल की फॉर्म में लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा आ रहा है। ओके, सोशल मीडिया की फॉर्म में लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा आ रहा है, जैसे कि हम ट्वीट्स यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, हम कुछ वीडियोस को अपलोड करते हैं यूट्यूब पे, means daily large amount of data कितनी स्पीड से बन रहा है, इसी चीज़ को यहाँ पे बताया गया है velocity of generation of data. अब वैरायटी ऑफ डेटा है, हो सकता है कि डेटा पीडीएफ फाइल के फॉर्म में हो, सकता है कि डेटा डॉक फाइल के फॉर्म में हो, हो सकता है कि ऑडियो फाइल के फॉर्म में हो, हो सकता है कि वीडियो फॉर्म फाइल के फॉर्म में हो, टेक्स्ट हो, इमेजेस हो, mean there is variety of data. हो सकता है कि वो डेटा स्ट्रक्चर्ड हो, हो सकता है कि वो डेटा अनस्ट्रक्चर्ड हो। जैसा कि अभी हम स्टडी कर चुके हैं कि स्ट्रक्चर्ड अनस्ट्रक्चर्ड होता क्या है। ओके, हो सकता है कि वो डेटा सेमी स्ट्रक्चर्ड हो, mean there different variety of data. तो ये कैरेक्टरिस्टिक यहाँ पे हो जाती है। यदि हम वेरासिटी को देखें, ओके, तो ये कैरेक्टरिस्टिक बताती है how efficiently okay data can be handled और वी कैन से डेटा को मैनेज कैसे किया जा सकता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं फेसबुक की बात करूँ या फिर ट्विटर की बात करूँ, ओके, या फिर यूट्यूब की बात करूँ, तो हम लोग क्या करते हैं कि वहाँ पर हैश टैग का यूज़ करते हैं डेटा को कैरेक्टराइज करने के लिए। Hash tag for example hash हमने यहाँ पर रख दिया हैश big data, तो हमको इस हैश टैग पे जब हम क्लिक करेंगे तो इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन हमको मिल जाती है। या फिर मैंने यहाँ पे पुट कर दिया हैश आर जी पी वी, तो हमको आर जी पी वी से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल होगी हैश टैग पे क्लिक करने के बाद हमको मिल जाती है। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है वैल्यू। हम सिर्फ डेटा को प्रोसेस नहीं करते, हम उस डेटा को प्रोसेस करते हैं जो वैल्यूएबल हो, ओके, जो रिलायबल हो। उस डेटा को प्रोसेस किया जाता है, उसी डेटा को स्टोर किया जाता है, उसी डेटा को एनालाइज किया जाता है। तो ये है value of big data. Next हमें डिस्कस करना है advantages of big data. Advantages of big data को समझने के लिए हमें माइंड में एक चीज़ रखना होगी, that is big data is nothing but large amount of data.
या फिर लार्ज अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन, बहुत सारा इंफॉर्मेशन हमारे पास में है। अब उस इंफॉर्मेशन से हमको क्या एडवांटेज मिल सकता है वो हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। Okay, big data analysis drives innovative solutions. Big data analysis, देखिए अगेन मैं क्या बोलूँगा, big data means large amount of data. जब लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को स्टडी किया जाएगा, एनालिसिस किया जाएगा, तो हमें यहाँ पर इनोवेटिव सॉल्यूशंस फाइंड आउट होंगे। Next one is big data analysis helps in understanding and targeting customers. अब देखिए यहाँ पे कस्टमर को टारगेट किया जा रहा है। ओके, अगर कस्टमर को वही एडवर्टाइजमेंट दिखाई जाए जिसके अंदर उसका इंटरेस्ट हो तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा और कस्टमर उसके अंदर इंटरेस्ट भी लेगा। फॉर एग्जांपल, अगर किसी कस्टमर को लैपटॉप्स के अंदर इंटरेस्ट हो तो उसको लैपटॉप्स की एडवर्टाइजमेंट दिखाई जाए। किसी कस्टमर को करंट अफेयर्स के अंदर इंटरेस्ट हो तो उसे करंट अफेयर्स के रिलेटेड इंफॉर्मेशन दिखाई जाए। तो big data एनालिसिस हमको यहाँ पर भी सपोर्ट करता है। Next advantage is it helps in optimizing business processes. Again यहाँ पर बात हो रही है लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा के एडवांटेज की। ओके, तो लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा क्या करेगा, हमको बिजनेस प्रोसेस को ऑप्टिमाइज करने में मदद कर रहा है। Okay, next one is it helps in improving science and research. Again यहाँ पर लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा की ही बात हो रही है। यदि हम लोग देखें साइंस एंड रिसर्च में कैसे हेल्प करेगा, जैसा अगर हम लोग गूगल मैप की बात करें, ओके, गूगल मैप क्या करता है, सभी इमेजेस को स्टोर करता है, जो भी आ, जो भी सिचुएशन, जो भी एक्टिविटी अर्थ के ऊपर हो रही है। ओके, तो उन इमे, इमेजेस की मदद ली जा सकती है साइंस एंड रिसर्च के अंदर। कहीं पे फोरकास्टिंग का पता करना हो, वेदर का पता करना हो, कितनी रेन पे, ओके, कहाँ पे क्या प्रॉब्लम आती है, इसको डेटा को एनालिसिस करके पता किया जा सकता है। Okay, means X Y Z के अंदर अगर इतनी एम एम की रेन होती है तो एक्स वाई जेड रीजन में प्रॉब्लम आ जाती है। कैसे मालूम पड़ेगा? पुराने डेटा को स्टडी करने से। मीन्स big data क्या है, large amount of data, that means वहाँ पे ओल्ड इंफॉर्मेशन भी स्टोर करके रखी गई होगी। Okay, next one is it improves health care and public health with availability of record of patients. Okay, जैसे यदि हम लोग कैंसर पेशेंट की बात करें, ठीक, अब कैंसर का ट्रीटमेंट कैसे किया जाए? अगर पेशेंट का रिकॉर्ड, पुराने पेशेंट का रिकॉर्ड अगर रखा हुआ है, कोई न्यूली डॉक्टर अगर आता है, ओके, तो उस पुराने रिकॉर्ड को स्टडी करके डॉक्टर समझ सकता है कि कौन सी मेडिसिन देने पे पेशेंट को कितना फायदा हुआ या फिर एनीथिंग, ओके, वहाँ से पता किया जा सकता है। Next one is it helps in financial tradings.
Sports, polling, security law enforcement ETC. Everything depend कर रहा है पुराने डेटा पे, जो डेटा ऑलरेडी रखा हुआ है उसको देख के एनालिसिस करने की बात की जा रही है। Okay, anyone can access vast information via surveys and deliver an answer of any query. Every seconds additions in big data are made. ये एक एडवांटेज है कि हर सेकेंड आपको डेटा, big data के अंदर कोई ना कोई नई इंफॉर्मेशन जरूर मिल जाएगी। जैसे जो वीडियो लेक्चर मैं आपको बता रहा हूँ, ओके, इस वीडियो लेक्चर को मैं यूट्यूब पे अपलोड करने वाला हूँ, मीन्स एक नई इंफॉर्मेशन यूट्यूब के ऊपर स्टोर होने वाली है। ओके, हो सकता है कि जब गूगल सर्च किया जाए big data के बारे में तब आपको ये, ये वीडियो वहाँ पर दिख जाए। Next one, one platform carry unlimited information. So ये कुछ एडवांटेजेस है big data के। नेक्स्ट पॉइंट हमारे सामने है big data analysis tools. Actually there is countless big data analysis tools, but कुछ टूल्स को हमने यहाँ मेंशन किया है। जैसे यदि हम लोग देखें Zoho Analytics, Cloudera, Microsoft Power BI, Oracle Analytics Cloud, okay, Pentaho big data integration and analytics, S S Institute, Sisense, Splunk and Tableau. These are some of the big data analysis tools. But हमको यहाँ याद रखना है there is countless big data analysis tools, means आपको बहुत टूल्स मिल जाएंगे big data को एनालिसिस करने के लिए। यदि हम लोग देखें तो जनरली इन टूल्स का यूज़ होता कहाँ पे है? इन टूल्स का यूज़ होता है कस्टमर्स को आइडेंटिफाई करने के लिए कि आखिर कस्टमर की रिक्वायरमेंट क्या है। मीन जनरली यदि हम लोग देखें तो मार्केटिंग के लिए इन टूल्स का यूज़ होता है, मीन सेल्स के अंदर। आखिर कस्टमर की रिक्वायरमेंट क्या है, कस्टमर को चाहिए क्या, लार्ज अमाउंट ऑफ कस्टमर के पुल्स को फाइंड आउट किया जाता है with the help of big data analysis tool. और जो भी टूल्स है, मीन सॉफ्टवेयर है, जनरली एनी कंप्यूटर के ऊपर वर्क कर सकते हैं, किसी कंप्यूटर, किसी भी कंप्यूटर्स के ऊपर इन टूल्स का यूज़ किया जा सकता है जनरली। इन सभी टूल्स को जनरली हम देखेंगे कि वन बाय वन कि आखिर ये है क्या। फर्स्ट हम स्टार्ट करते हैं जोहो एनालिटिक्स से। So Zoho Analytics is self service operation. यदि हम लोग प्राइमरी फोकस देखें, ओके, तो primary focus is to convert large amount of raw data into actionable reports and dashboard, ताकि उस डेटा को इजीली समझा जा सके, उस डेटा के ऊपर वर्क किया जा सके। यदि हम इन टूल्स की कैपेबिलिटी देखें, means we are discussing about Zoho Analytics, okay, so these tools are capable of tracking business metrics, और we can say they are these are capables of finding long term trend. देखिए सारा फोकस यहाँ पर कहाँ पे हो रहा है, सारा फोकस यहाँ पर हो रहा है ऑडियंस को आइडेंटिफाई करने के लिए, ऑडियंस का पता करने के लिए कि आइडिया ऑडियंस की इस समय डिमांड क्या है। ओके, सारा फोकस इन्हीं चीज़ों पे रहता है, मीन्स कस्टमर के ऊपर। जिस तरह से जो एनालिटिक्स के बारे में भी हमने डिस्कस किया, ठीक उसी तरीके से क्लाउडेरा भी होता है, माइक्रोसॉफ्ट पावर बीआई भी होता है, ओरेकल एनालिटिक्स क्लाउड भी होता है। एंड जितने भी एग्जाम्पल्स हमने यहाँ पर पुट किए हैं, ओके, ये सारे एग्जाम्पल्स का डिस्क्रिप्शन मैंने यहाँ पर दे दिया है, जिन्हें कि आप इजीली यहाँ से रीड कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट लेक्चर्स में हम देखेंगे अगर रीडर्स की रिक्वायरमेंट होगी तो हर एक टूल को हम वन बाय वन डिस्कस करके देखेंगे कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के जो टूल्स है ये एक्चुअली है क्या, कैसे हम डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे हम यूज़ कर सकते हैं, इनको यूज़ करने का तरीका क्या है, ये सभी हम देखेंगे। अब जो हमारा लास्ट पॉइंट है that is big data and machine learning, because main focus तो हमारा बिग Machine Learning पे ही है। ओके, सो अब हमें देखना है क्या कि big data और Machine Learning में क्या रिलेशन है। सो यदि हम देखें big data and machine learning largely overlap, although they are not the same thing. क्या ध्यान देना है हमको, they are not the same thing. Big data refer to large categories of information, but अगर Machine Learning की बात करें तो Machine Learning या फिर हम बोल सकते हैं software use those information, means big data को यूज करता है कौन, Machine Learning. सो आखिर big data की जरूरत क्यों है Machine Learning को, क्यों Machine Learning big data को यूज करती है, why machine learning uses big data, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। ओके, जब हम Machine Learning के बारे में डिस्कस कर रहे थे हमारे फर्स्ट लेक्चर में, तो वहाँ पर हमने एक वर्ड देखा था ट्रेंड डेटा, और ट्रेंड डेटा के अंदर हमने देखा था ट्रेनिंग एग्जाम्पल्स। तो आखिर ट्रेंड डेटा यानी डेटा की ज़रूरत, इनपुट की ज़रूरत कहाँ से फुलफिल होंगी, ट्रेंड डेटा कहाँ से फुलफिल होगा, तो ये फुलफिल होता है big data से। ओके, big data क्या करता है, Machine Learning को लर्न करने के लिए, Machine Learning को एक्सपर्ट होने के लिए ओके डेटा प्रोवाइड करता है। So machine learning receive trained data from big data. यदि हम मोर सिंपल बोले तो machine learning analysis big data. अब यहाँ पर हम लोग कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जांपल पॉपुलेशन में से, ओके, एक पॉपुलेशन हमारे पास है, among population identify X Y Z person, that means पहले से large amount of data available होगा, okay, X Y Z person से रिलेटेड। देन उस पर्सन से रिलेटेड जो डेटा अवेलेबल है उसके बेसिस पे पॉपुलेशन में से उस पर्सन को आइडेंटिफाई किया जा सकता है। यदि हम और सिंपल तरीके से देखें, सो हमारे पास में large amount of emotions data होना चाहिए, ओके, ताकि हम फेसबुक के ऊपर यूजर्स के लिए इमोशंस को रीड कर सकें। नेक्स्ट एग्जांपल हम ले सकते हैं फेसबुक big data का। यदि हम फेसबुक big data की बात करें तो किस तरह से, आप खुद ही देखिए कि आपके फ्रेंड ने आपका फ़ोटो खुद के साथ फेसबुक पे अपलोड किया, आपको टैग नहीं किया, फिर भी फेसबुक ये बता देता है कि आप शायद उस फोटो के अंदर हो। आखिर फेसबुक को कैसे मालूम? Just with the help of big data. Facebook ने क्या किया कि जितने भी पुराने फ़ोटोज़ आपने अपलोड किए हैं फेसबुक के ऊपर, उन फोटोज़ को स्टडी करके, उस डेटा को स्टडी करके खुद को इतना एबल बना लिया है कि फेसबुक पे जो भी नया फ़ोटो आएगा, अगर उसके अंदर आप हो तो फेसबुक आपको आइडेंटिफाई कर लेगा। यह पॉसिबल हुआ big data की मदद से। अगर किसी मशीन के पास में पहले से लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा नहीं है तो शायद वो मशीन एक्सपर्ट ना बन पाए। तो ये रिलेशन होता है big data and machine learning के अंदर। सो ये थे कुछ पॉइंट्स big data और Machine Learning से रिलेटेड इस लेक्चर के अंदर। वैसे भी Machine Learning यहाँ पर एंड नहीं हुआ है, अभी हम बहुत कुछ डिस्कस करने वाले हैं नेक्स्ट एपिसोड के अंदर। Thank you, thank you for watching.